Hello everyone, I am Samiul Islam. तो इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप स्फेरिकल से कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में आ सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, कैसे कार्टेशियन से स्फेरिकल जा सकते हैं, कैसे Cylindrical से कार्टेशियन आ सकते हैं, कैसे कार्टेशियन से Cylindrical जा सकते हैं, या स्फेरिकल से Cylindrical कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। coordinate system की जो कन्वर्जन होती है वो इस वीडियो में आपको नॉलेज मिल जाएगी कि कैसे होता है, कैसे किया जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ मैं आपको आ, बता दूंगा कि कैसे आप यहाँ से जो आते हैं क्वेश्चन गेट के एग्ज़ाम में मेनली, तो कैसे सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो पहला एक सवाल मैं यहाँ पे आपके सामने रख रहा हूँ कि पहला सवाल यह है कि in spherical polar coordinates r theta and phi, ठीक है, r theta and phi, the unit vector theta at ten pi by four and pi by two. ये पॉइंट दिया हुआ है जहाँ पे टेन जो है आर की वैल्यू है, पाई बाई फोर जो है थीटा की वैल्यू है एंड पाई बाई टू जो है फाई की वैल्यू है। ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है, आपको क्या निकालने के लिए पूछा गया है कि थीटा कैप क्या कितना होगा इस पॉइंट पे। ठीक है, थीटा कैप इस पॉइंट पे कितना होगा, ठीक है, ये पूछा गया है। आप कैसे करोगे, ठीक है ना। तो अब जो है आप एक चीज़, आपको एक चीज़ पता है कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट और स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में रिलेशन क्या-क्या होता है। X equals to r sine theta cos phi, y is equals to r sine theta sine phi और z equals to r cos theta. ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, या नहीं हो तो पता कर लीजिए या इसको ही याद रखिए, कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, अब जो है हम लोग जो है कन्वर्जन सीखेंगे कैसे होता है। पहले आप यहाँ पे देखिए, मैं आपको एक टेबल बना के दिखाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे लिखा है ऊपर r cap theta cap phi cap और इस तरफ लिखा है x cap y cap z cap. ठीक है, देख पा रहे हो आप लोग। तो अब जो है यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आप लोग देखिए कि आ, जो यहाँ पे हमने आर कैप के कॉलम में जो हमने लिखा है कि आर कैप के कॉलम में लिखा है sine theta cos phi. Simply देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, एक्स इक्वल्स टू क्या है, r sine theta cos phi, तो हम लोग आर से डिफ्रेंशिएट कर दीजिए सिर्फ, ठीक है। तो साइन थीटा कॉस फाई बचा, साइन थीटा कॉस फाई यहाँ पे लिख दीजिए। वाई को आर से डिफ्रेंशिएट कर दीजिए सिर्फ, कितना मिला साइन थीटा साइन फाई, उसको यहाँ पे लिख दीजिए। ये मैं आपको ट्रिक बता रहा हूँ, ठीक है। इस तरीके से आप लोग इसको, इस टेबल को याद रख सकते हो, ठीक है। Z इक्वल्स टू कितना होता है, आर कॉस थीटा, तो लिख दीजिए यहाँ पे सिर्फ कॉस थीटा, हो गया। अब क्या देखिए, अब यहाँ पे आर थीटा और फाई है। अच्छा चलिए, अब यहाँ पे थीटा के कॉलम में कैसे लिखेंगे। अच्छा एक चीज़ देखिए, अब इसको भूल जाइए आप, इसको आप मतलब बिल्कुल भूल जाइए, अब इसको लेके चलिए, ठीक है। ये जो हमने यहाँ पे लिखा अभी, इसको आप लेके चलिए। यहाँ पे क्या है, पहले है साइन थीटा कॉस फाई। अच्छा थीटा से इसको डेरिवेटिव डिफ्रेंशिएट कीजिए, कितना मिलेगा, साइन थीटा का क्या मिलेगा, cos theta, cos theta cos phi मिला, ठीक है। अच्छा अब जो है sine theta sine phi, sine theta से डिफ्रेंशिएट कीजिए, क्या मिलेगा, कॉस थीटा साइन फाई वो मिलेगा। और कॉस थीटा को डिफ्रेंशिएट कीजिए थीटा से, क्या मिलेगा, माइनस साइन थीटा। ये चीज़ आपको मिल चुकी है, ठीक है, कोई बात नहीं, तो ये भी मिल गया। अब जो है लास्ट वाला फाई वाला कॉलम देखिए, फाई वाला में यहाँ पे आप लोग इसको भी भूल जाइए, ठीक है। अब इसको याद रखिए, लेकिन थीटा वाला जो टर्म है उसको आप मतलब नेगलेक्ट कर दें। तो थीटा वाला टर्म को अगर नेगलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे क्या बचा, cos phi, cos phi sine phi और यहाँ पे minus sine theta into one है। तो थीटा वाला टर्म को आप लोग नेगलेक्ट कर दीजिए। अब फाई से डिफरेंट कीजिए, डिफरेंशिएट कीजिए। कॉस फाई का क्या आएगा, minus sine phi, sine phi का क्या आएगा, कॉस फाई, वन का क्या आएगा, ज़ीरो, ठीक है। सिंपली डिफरेंशिएशन हमने किया है। ये ट्रिक्स है, आप मतलब इस टेबल को कैसे याद रखेंगे ये चीज़ मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये कन्वर्जन है एक्स क्या, ये Cartesian coordinate system का जो, जो है कि unit vectors है, और ये सिलिन स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट का unit vectors है, ठीक है। अब जो है हम लोग इस टेब, टेबल तो आप निकाल सकते हो अभी, जैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। कोई दूसरा तरीका अगर किसी को मिल जाए तो वो दूसरे तरीके से याद रखे, उससे कोई हर्ज नहीं है कि आप मतलब याद रखने से मतलब है, ठीक है। तो अब जो है कि आर कैप कैसे निकालेंगे, देखिए आर कैप निकालने के लिए आर कैप का सिर्फ ये वाला कॉलम आप याद रखिए, याद नहीं रखना है, मतलब याद तो रखना है सिर्फ इतना सा, x equals to r sine theta cos phi, y equals to r sine theta sine phi, बस और कुछ ये टेबल याद नहीं रखना है आपको, टेबल याद निकाल लेंगे आप लोग, ठीक है, जैसे मैं बताया उस तरीके से आप निकाल सकते हो। अच्छा, टेबल याद नहीं रखना है। आर कैप कैसे निकालोगे? <clears throat> देखिए साइन थीटा कॉस फाई है ना, साइन थीटा कॉस फाई लिख दीजिए और उसके साथ आप क्या लिखेंगे, एक्स कैप, ठीक है। अब जो है sine plus sine theta sine phi y cap plus cos theta z cap, ठीक है। उसी तरीके से थीटा कैप कैसे निकालोगे आप, थीटा कैप देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे थीटा का दिया हुआ है cos theta cos phi cos theta cos phi x cap, okay, cos theta sine phi cos theta sine phi y cap minus sine theta minus sine theta z cap, ठीक है, समझ में आ रहा है। अच्छा, उसी तरीके से अगर आपको पूछा गया कि चलिए आप एक्स कैप निकालिए तो कैसे निकालोगे? एक्स कैप निकालने के लिए देखिए एक्स कैप में सिर्फ आपको ये याद रखना है, सिर्फ ये चीज़ आप याद नहीं रखना है, यानी देखना है, देख के आपको लिख देना है कि sine theta cos phi sine theta cos phi r cap, ये आर कैप हो गया, cos theta cos phi theta cap, ठीक है, फिर यहाँ पे minus sine phi minus sine phi phi cap, ठीक है, ये चीज़ आपको मिल चुका। इसी तरीके से आप वाई कैप भी निकाल सकते हो, जेड कैप भी निकाल सकते हो, फाई कैप भी निकाल सकते हो, कुछ भी निकाल सकते हो, ठीक है। यानी आप यूनिट वेक्टर दोनों coordinate systems की, यानी Cartesian coordinate system और स्फेरिकल पोलर coordinate system, को किसी भी कोऑर्डिनेट सिस्टम की यूनिट वेक्टर इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है। अब तो ये चीज़ आपको मिल गई। अब जो है आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है कि at theta equals to ten pi by four pi by two, तो ये चीज़ आप कैसे निकालोगे? Theta equals to ten pi by four pi by two, ये चीज़ हमने यहाँ पे लिख दिया है। अब थीटा कैप की जो यहाँ पे मुझको आ, मिला था कि कॉस थीटा कॉस फाई, यहाँ पे कॉस थीटा की वैल्यू क्या है पाई बाई फोर, ये क्या चीज़ है पाई बाई टू है फाई की value, cos pi by two, वो सेम चीज़ लिख दिया है वैल्यू पुट करके। अब कॉस पाई बाई टू की वैल्यू कितनी होती है zero, cos pi by two की वैल्यू जीरो होती है, तो ये टर्म पूरा जीरो हो गया। साइन पाई बाई टू की वैल्यू वन, ठीक है। अच्छा, तो हमें यहाँ से इस लाइन से क्या चीज़ मिला मिला यहाँ पे कॉस पाई बाई फोर की वैल्यू होती है one by under root two और यहाँ पे जे कैप, ठीक है, यानी एक्स कैप को आप लोग आई कैप कह सकते हैं, जानते हैं आप लोग ये सब, वाई कैप को जे कैप और जेड कैप को के कैप लिख सकते हैं, ठीक है। तो one by under root two i j cap minus one by under root two k cap, तो आपको ऑप्शन जो मिला one by under root two और ब्रैकेट में j cap minus k cap. आप यहाँ पे देख सकते हो कि कौन सा ऑप्शन जो है सही है आपका, देख सकते हो कि ऑप्शन डी जो है सही है।
तो आपको यहाँ पे अगर फाई कैप निकालने के लिए बोला गया होता, आर कैप निकालने के लिए बोला गया होता, एक्स कैप निकालने के लिए बोला गया, तो कुछ भी निकालने के लिए बोला गया होता छः यूनिट वेक्टर में से कुछ भी, तो आप निकाल सकते हो, आसानी से निकाल सकते हो, ठीक है, कोई परेशानी नहीं है। ये चीज़ तो आपको मैंने बहुत अच्छी तरीके से समझा दिया कि कैसे आप कार्टेशियन से स्फेरिकल पोलर कोऑर्डिनेट में कन्वर्ट करेंगे या स्फेरिकल से कार्टेशियन कैसे जाओगे, ये तो मैंने आपको बता दिया। अब मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे बता दूँ कि कैसे आप Cylindrical और कार्टेशियन पोलर कोऑर्डिनेट में रिलेशनशिप कैसे बनाओगे, ठीक है। जैसे कि x equals to r cos phi, y equals to r sine phi, z equals to z। Cylindrical का unit vectors क्या होता है, r cap थी, फाई कैप, जेड कैप, ये तीन होती है, ठीक है। तो यहाँ पे सेम तरीके से हम लोग r cap, phi cap, z cap और यहाँ पे x cap, y cap, z cap लिख चुके हैं। अच्छा, क्या करना है ये यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे क्या करना है, आर से डिफ्रेंशिएट कीजिए, कॉस फाई बचेगा, कॉस फाई लिख दिया। अच्छा चलिए यहाँ पे आर से डिफ्रेंशिएट कीजिए, क्या बचेगा, साइन फाई, साइन फाई लिख दिया। यहाँ पे आर है नहीं है तो ज़ीरो, ठीक है, समझ में आया। अच्छा अब देखिए, हम्म, तो यहाँ पे कॉस इस, अब इसको भूल जाइए, बिल्कुल भूल जाइए। अभी यहाँ पे क्या बचा, यहाँ पे बचा, यहाँ पे बचा कॉस फाई। कॉस फाई का आप डिफ्रेंशिएट करेंगे क्या मिलेगा, minus sine phi. Sine phi का डिफ्रेंशिएशन करेंगे क्या मिलेगा, कॉस फाई। और यहाँ z है, ठीक है, z को आप फाई से डिफ्रेंशिएट कीजिए ज़ीरो ही मिलेगा, ठीक है। अब ये यहाँ पे देखिए z star यहाँ पे कहाँ पर है, सिर्फ z यहाँ पर कहाँ पर है, यहीं पर है सिर्फ, यानी यहाँ पर भी ज़ीरो होगा, ज़ीरो वन। अब ये टेबल आपको मिल चुका है, ठीक है, टेबल आपको मिल चुका है। अभी आपको पूछे कि आप ये चीज़ बताइए कि Cartesian और spherical polar coord sorry cylindrical दिया हुआ है, आपको पूछा गया कि चलिए आर आप फाई कैप निकाल के देखिए, दिखाइए स्फेरी Cylindrical पोलर की, तो आप निकाल सकते हो यहाँ से, कुछ भी निकाल सकते हो। तो ये दो टेबल आपको याद कैसे रखना है ये चीज़ भी मैंने बता दी, ठीक है, कन्वर्ट कैसे करना है ये चीज़ भी मैंने बता दी। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और कैसा लगा आपको आप मुझे फीडबैक भी दे सकते हो कमेंट कर, कमेंट करके, ठीक है। और अगर चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए, फैला दीजिए पूरा, मतलब जितना भी आ, आपका दोस्त है या कुछ जो एस्पिरेंट्स है गेट के और नेट के फिजिकल साइंस के, आप उनमें फैला दीजिए वीडियो को, ठीक है। तो ठीक है, अगर यूज़फुल लगे तो मुझे बताइए, ठीक है, thank you.